Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 8 सितंबर 2024 और 8 सितंबर 2024 से रिलेटेड current affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकती हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी current affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग current affairs से में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, सितंबर 2024 में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल करने के लिए खबरों में रही हिमांशी टोकस निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? Himanshi Tokas who was seen in news in September 2024 for achieving a remarkable achievement is associated with which of the following sport? First option है शूटिंग, सेकेंड ऑप्शन है जूडो, थर्ड ऑप्शन है गोल्फ, फोर्थ ऑप्शन है आर्चरी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, सितंबर 2024 में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल करने के लिए खबरों में रही हिमांशी टोकस निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, जूडो खेल से। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। हिमांशी टोकस ने एशियाई कैडेट और जूनियर जूडो चैंपियनशिप में रजत पदक जीता। यह कार्यक्रम दक्षिण कोरिया के मुंगयोंग में हुआ। हिमांशी ने महिलाओं के 63 किलोग्राम भार वर्ग में प्रतिस्पर्धा की। वह 19 वर्ष की हैं और खेलो भारत कार्यक्रम का हिस्सा हैं। प्रतियोगिता में भारत के 12 सदस्यों ने भाग लिया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 15 वर्षीय शतरंज अंतर्राष्ट्रीय मास्टर मयंक चक्रवर्ती ने ग्रीस में आयोजित जीएम नॉर्म टूर्नामेंट में अपना दूसरा ग्रैंड मास्टर नॉर्म जीता है। वह किस राज्य से हैं? 15 year old chess international master Mayank Chakravarti has won his second Grandmaster norm in a GM norm tournament being conducted in Greece. He is from which state? First option है वेस्ट बंगाल, सेकेंड ऑप्शन है असम, थर्ड ऑप्शन है महाराष्ट्र, फोर्थ ऑप्शन है पंजाब।
जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, पंद्रह वर्षीय शतरंज अंतर्राष्ट्रीय मास्टर मयंक चक्रवर्ती ने ग्रीस में आयोजित जीएम नॉर्म टूर्नामेंट में अपना दूसरा ग्रैंड मास्टर नॉर्म जीता है। वह किस राज्य से हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, असम राज्य से है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। असम के 15 वर्षीय शतरंज इंटरनेशनल मास्टर मयंक चक्रवर्ती ने ग्रीस में आयोजित जीएम नॉर्म टूर्नामेंट में अपना दूसरा ग्रैंड मास्टर नॉर्म जीता है। I am Mayank को ग्रैंड मास्टर बनने के लिए एक अंतिम मानदंड की आवश्यकता है और वह है एक बार F I D E rating point 2500 को छूना। वास्तव में वह पूरे उत्तर पूर्व भारत में पहले ग्रैंड मास्टर बनेंगे। उनकी वर्तमान F I D E ratings 2431 है। वे इसी वर्ष अप्रैल में ही इंटरनेशनल मास्टर बने थे और अभी वे पूरे पूर्वोत्तर भारत में सबसे अधिक ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स और सर्वोच्च रेटिंग्स वाले खिलाड़ी हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 में भारतीय पैरा एथलीट प्रीति पाल ने महिलाओं की कितने मीटर टी थर्टी फाइव फाइनल में कांस्य पदक जीता है? At Paris Paralympics 2024 Indian para athlete Preeti Pal won the bronze medal in the women's metres T thirty five final. First option है 100 मीटर, सेकेंड ऑप्शन है 200 मीटर, थर्ड ऑप्शन है 400 मीटर या फोर्थ ऑप्शन है 500 मीटर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, पेरिस पैरालंपिक 2024 में भारतीय पैरा एथलीट प्रीति पाल ने महिलाओं की कितने मीटर टी थर्टी फाइव फाइनल में कांस्य पदक जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 200 मीटर में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। पेरिस पैरालंपिक 2024 में भारतीय पैरा एथलीट प्रीति पाल ने महिलाओं की 200 मीटर टी थर्टी फाइव फाइनल में कांस्य पदक जीतकर भारत के लिए एक और पदक हासिल किया।
उन्होंने 30.01 सेकेंड के व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ समय के साथ पदक जीता। इस जीत के साथ वह पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली ट्रैक और फील्ड भारतीय महिला पैरा एथलीट बन गईं। दूसरी ओर भारतीय एथलीट निषाद कुमार ने भी पुरुषों की ऊंची कूद टी फोर्टी सेवन स्पर्धा में 2.04 मीटर के प्रयास के साथ रजत पदक जीता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, योगेश कथुनिया ने पेरिस पैरालंपिक खेल 2024 में रजत पदक जीता, वह किस खेल से संबंधित हैं? Yogesh Kathuniya has won the silver medal in the Paris Paralympics game 2024. He is related to which sport? First option है शूटिंग, सेकंड ऑप्शन है जूडो, थर्ड ऑप्शन है डिस्कस थ्रो, फोर्थ ऑप्शन है आर्चरी। बताइएगा दोस्तों, योगेश कथुनिया ने पेरिस पैरालंपिक खेल 2024 में रजत पदक जीता है, वह किस खेल से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, discus throw से। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। भारत के योगेश कथुनिया ने पेरिस में चल रहे पैरालंपिक खेलों में पुरुषों की discus throw F fifty six स्पर्धा में 42.22 मीटर के साथ सत्र का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए लगातार दूसरा रजत पदक जीता। 27 वर्षीय खिलाड़ी ने अपने पहले ही प्रयास में डिस्कस थ्रो को पोडियम तक पहुंचाया, जिससे उन्होंने तीन साल पहले टोक्यो पैरालंपिक में जीते गए रजत पदक में एक और रजत जोड़ लिया। ब्राजील के क्लॉडिनी बतिस्ता डॉस सैंटोस ने पैरालंपिक स्वर्ण पदकों की हैट्रिक दर्ज की। उन्होंने अपने पांचवें प्रयास में छियालीस दशमलव आठ छह मीटर की दूरी तय करके नया खेलों का रिकॉर्ड बनाया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी नीतीश कुमार ने पुरुष एकल एस एल थ्री श्रेणी के फाइनल में ग्रेट ब्रिटेन के डैनियल बेथेल को हराकर पैरा बैडमिंटन में पेरिस पैरालंपिक में भारत के लिए दूसरा स्वर्ण पदक जीता। वह किस राज्य से हैं? Nitish Kumar a para badminton player claimed India's second gold medal at the Paris Paralympics in para badminton after beating Great Britain's Daniel Bethell in the final of the men singles S L three category. He is from which state? First option है पंजाब, सेकंड ऑप्शन है हरियाणा, थर्ड ऑप्शन है दिल्ली, फोर्थ ऑप्शन है उत्तर प्रदेश।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, हरियाणा राज्य से हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। हरियाणा के चरखी दादरी के पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी नीतीश कुमार ने पुरुष एकल एस एल थ्री वर्ग के फाइनल में ग्रेट ब्रिटेन के डैनियल बेथेल को हराकर पैरा बैडमिंटन में पेरिस पैरालंपिक में भारत के लिए दूसरा स्वर्ण पदक जीता। नीतीश की तरह एस एल थ्री श्रेणी के खिलाड़ी अधिक गंभीर निचले अंग विकलांगता के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं, जिसके लिए उन्हें आधी चौड़ाई वाले कोर्ट पर खेलना पड़ता है। उनतीस वर्षीय नीतीश, जिन्होंने 2009 में दुर्घटना के कारण पैर में लगी स्थायी चोट को पार कर लिया था, इन्होंने फाइनल में बेथेल पर जीत हासिल करके अपना प्रभुत्व दिखाया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारतीय पैडलर दिव्यांशी भौमिक ने world table tennis youth contender Varazdin 2024 में under 19 youth girls singles event में कांस्य पदक जीता। वह यह चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की गई थी? Indian paddler Divyanshi Bhowmik clinched a bronze medal in the under 19 youth girls singles event at the World Table Tennis Youth Contender Varazdin 2024. This championship was held in which country? First option है फ्रांस, सेकेंड ऑप्शन है कजाकिस्तान, थर्ड ऑप्शन है क्रोएशिया, फोर्थ ऑप्शन है ओमान। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी क्रोएशिया। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय पैडलर दिव्यांशी भौमिक ने क्रोएशिया में world table tennis youth contender Varazdin 2024 arena Varazdin में under 19 youth girls singles event में कांस्य पदक जीता। तेरह वर्षीय यह पैडलर खेलो इंडिया एथलीट है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत की शीतल देवी और राकेश कुमार ने पेरिस 2024 पैरालंपिक में मिश्रित कंपाउंड ओपन स्पर्धा में कांस्य पदक जीता।
India's Sheetal Devi and Rakesh Kumar clinched the bronze medal in the mixed compound open event at the Paris 2024 Paralympics. First option है बैडमिंटन, सेकेंड ऑप्शन है टेनिस, थर्ड ऑप्शन है डिस्कस थ्रो, फोर्थ ऑप्शन है आर्चरी। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, भारत की शीतल देवी और राकेश कुमार ने पेरिस 2024 पैरालंपिक्स में मिश्रित कंपाउंडर ओपन में कौन सा कांस्य पदक जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी आर्चरी में। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत की शीतल देवी और राकेश कुमार ने पेरिस 2024 पैरालंपिक्स में मिश्रित कंपाउंड ओपन तीरंदाजी स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। इस जोड़ी ने इटली की एलेनोरा साल्टी और मोटेओ बोनासेना के खिलाफ एक रोमांचक मुकाबले में 156 से 155 के स्कोर के साथ एक अंक से जीत हासिल की। शीतल देव 17 साल की उम्र में भारत की सबसे कम उम्र की पैरालंपिक पदक विजेता बन गईं। वह पेरिस 2024 में एकमात्र महिला बिना हाथ वाली तीरंदाज थीं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, पेरिस पैरालंपिक 2024 में बैडमिंटन में पुरुष एकल एस एल फोर वर्ग में रजत पदक किसने जीता है? Who has won the silver medal in the men's singles SL4 category in badminton at the Paris Paralympics 2024? First option है नीतीश कुमार, सेकेंड ऑप्शन है दिव्यांशी भौमिक, थर्ड ऑप्शन है मनीष रामदास, फोर्थ ऑप्शन है सुहास यतिराज। बताइएगा फ्रेंड्स, पेरिस पैरालंपिक 2024 में बैडमिंटन में पुरुष एकल एस एल फोर वर्ग में रजत पदक किसने जीता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Suhas Yathiraj ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं। भारत के सुहास यतिराज ने पेरिस पैरालंपिक 2024 में बैडमिंटन के पुरुष एकल एस एल फोर वर्ग में रजत पदक जीता। वह ला चैपेल एरिना कोर्ट फर्स्ट में स्वर्ण पदक के लिए हुए मैच में फ्रांस के लुकास माजुर से नौ इक्कीस, तेरह इक्कीस से हार गए। फ्रांसीसी खिलाड़ी को सुहास को हराने में चौंतीस मिनट लगे। सुहास जो विश्व में नंबर एक खिलाड़ी भी हैं, इन्होंने तीन साल पहले टोक्यो में रजत पदक जीता था और इस बार पेरिस में वह स्वर्ण पदक से चूक गए। एस एल फोर उन खिलाड़ियों के लिए डिजाइन किया गया है जिनके शरीर के एक तरफ या दोनों पैरों में सीमित गतिशीलता होती है या जिनके किसी अंग में मामूली कमी होती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत की 19 वर्षीय मनीषा रामदास ने पैरालंपिक 2024 में महिला एकल एस यू फाइव वर्ग में कांस्य पदक जीता। वह किस खेल से संबंधित हैं? India's 19 year old Manisha Ramdas won the bronze medal in the women's singles S U five category at the Paralympics 2024। She is related to which sport? First option है शूटिंग, सेकंड ऑप्शन है बैडमिंटन, थर्ड ऑप्शन है डिस्कस थ्रो, फोर्थ ऑप्शन है आर्चरी। बताइएगा फ्रेंड्स, भारत की 19 वर्षीय मनीषा रामदास ने पैरालंपिक 2024 में महिला एकल एस यू फाइव वर्ग में कांस्य पदक जीता, वह किस खेल से संबंधित हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, बैडमिंटन खेल से। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय शटलर थुलसीमाथी मुरुगेसन और मनीषा रामदास ने पैरालंपिक में महिला एकल एस यू फाइव वर्ग में क्रमशः रजत और कांस्य पदक जीतकर अपना पहला पदक जीता। नंबर एक वरीयता प्राप्त 22 वर्षीय थुलासीमित ने फाइनल में चीन की गत चैंपियन यांग क्यूसिया के खिलाफ 17-21, 10-21 से हारने से पहले कड़ी टक्कर दी। बगल के कोर्ट पर खेल रही दूसरी वरीयता प्राप्त मनीषा ने तीसरी वरीयता प्राप्त डेनमार्क की कैथरीन रोसेनग्रेन को 21-12, 21-8 से हराकर कांस्य पदक जीता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, स्टार भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल खिताब बचाने वाले पहले भारतीय पुरुष और देश के दूसरे खिलाड़ी बन गए, क्योंकि उन्होंने पेरिस खेलों में कितने मीटर के पैरालंपिक रिकॉर्ड के साथ एफ सिक्सटी फोर श्रेणी का स्वर्ण पदक जीता है। Star javelin throw Sumit Antil become the First Indian man and second from the country to defend the title as the won the F64 category gold with Paralympics record of at the Paris Games. First option है 59.59 मीटर, सेकेंड ऑप्शन है 69.59 मीटर, थर्ड ऑप्शन है 60.559 मीटर या फोर्थ ऑप्शन है 70.59 मीटर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी 70.59 मीटर। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। स्टार भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल खिताब बचाने वाले पहले भारतीय पुरुष और देश के दूसरे खिलाड़ी बन गए, क्योंकि उन्होंने पेरिस खेलों में 70.59 मीटर के पैरालंपिक रिकॉर्ड के साथ एफ सिक्सटी फोर श्रेणी का स्वर्ण पदक जीता। हरियाणा के सोनीपत के 26 वर्षीय विश्व रिकॉर्ड धारक ने तीन साल पहले टोक्यो में स्वर्ण पदक जीतते हुए 68.55 मीटर के अपने ही पैरालंपिक सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन को बेहतर बनाया। अंतिल का विश्व रिकॉर्ड तिहत्तर दशमलव दो नौ मीटर है। अंतिल ने 2023 और 2024 में विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भी स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा पिछले साल चीन के हांगझो में हुए एशियाई पैरा खेलों में भी वह पोडियम पर शीर्ष रहे थे। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी आप लोगों के लिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।